एक बार फिर से स्टूडेंट्स आप सभी का स्मार्ट इन्फोटेक कंप्यूटर सेंटर में स्वागत है। मैं आपका ट्रेनर इमरान, accounting की क्लासेस यानी tally की क्लासेस को आगे बढ़ाते हुए लास्ट टर्न पर हमने डे वन को कंप्लीट किया था। डे वन में हमने कुछ स्पेशल नहीं जाना, लेकिन बहुत स्पेशल भी जाना कि accounting का सही मायने में मतलब क्या है। तो बेसिकली हम फंडामेंटल्स की तरफ अभी चल रहे हैं, जैसा कि मैंने बताया था अभी हमारा जो है पाँच छः लेक्चर जो होगा वो accounting fundamentals पे होगा। उसके बाद हम लोग सॉफ्टवेयर का बिगनिंग पोर्शन से लेकर एंड तक जीएसटी तक कंप्लीट करेंगे। तो ये डे टू है। लास्ट टर्न पर हमने आपको बताया था कि accounting क्या है, accounting हम क्यों मेंटेन करते हैं, tally क्या है, accounting में रूल्स कौन से लगते हैं, क्या सिस्टम हम यूज़ करते हैं, वो सिस्टम किसने बनाया। तो उसी पर अब हम डे टू के क्लास को आगे बढ़ाते हैं अपने। तो डे टू का जो हमारा क्लास है उसकी तरफ बढ़ते हैं। तो डे टू में आज हम बढ़ते हैं सबसे पहले कि tally क्या है, व्हाट इज़ tally, फिर डबल एंट्री सिस्टम का यूज़ उसमें क्या है, हम उसकी तरफ भी आगे बढ़ेंगे। तो व्हाट इज़ tally? तो tally जैसा कि मैंने आपको लास्ट क्लास में भी बताया कि it is just an accounting software. तो मैंने अपनी भाषा में लिखा है Tally is accounting software which is mostly used to maintain accounts on computer, जो computer पर अकाउंट्स मेंटेन करने में यूज़ किया जाता है। Tally is the world wide software. World wide मतलब मैंने बताया ये बाहर के देशों में भी इस्तेमाल होता है। नाउ अडेज आजकल this software has become a backbone of each organisation. सभी कंपनियों के लिए, संगठनों के लिए, संस्थाओं के लिए, सभी जगह कोई भी नेचर ऑफ बिजनेस हो, आप का सैलो है, आप जो है कोई एजुकेशनल इंस्टीट्यूट चला रहे हैं, आप कोई जो है ट्रेडिंग है, कोई प्रोडक्शन है, मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है आपकी, कुछ भी है, आप होटल्स के ओनर हैं, आप रेस्टोरेंट के मालिक हैं, ठीक है, आप कोई भी नेचर, आपका कोई हार्डवेयर शॉप है, इलेक्ट्रॉनिक शॉप है, whatever whatever your business doesn't matter, ये कंप्लीट ईआरपी पैकेज है। ईआरपी tally, ईआरपी जो कि अपडेट होकर टैली प्राइम हो चुका है। ईआरपी का मेन कॉन्सेप्ट ही यही होता है, इंटरप्राइज रिसोर्स प्लानिंग, यानी हर एक अलग-अलग डिपार्टमेंट्स के लिए आपको अलग-अलग सॉफ्टवेयर की ज़रूरत ना पड़े, ऐसा एक मास्टर सॉफ्टवेयर हो जो हर एक नेचर ऑफ बिजनेस पर फिट बैठे। यानी एक पान की गोमटी वाला भी tally पर अपने अकाउंट्स मेंटेन कर सके और हमारे रतन टाटा जैसा जो टाटा ब्रांड है वो भी अपना अकाउंट्स इस पर मेंटेन करवा सकें। तो रिलायंस भी अपना अकाउंट्स इस पर मेंटेन, वो वो बात अलग है कि वो इसे नहीं यूज़ करते हैं, उनके पास खुद इतना बड़ा आईटी सपोर्ट है कि उनके खुद टैली जैसे पचासों सॉफ्टवेयर्स और उनके पास अच्छे अच्छे इंजीनियर्स हैं। बट बेसिकली बात यह है कि आप आसानी से दोनों का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जैसा कि हमारा जो टॉपिक है टैली, टैली क्या है तो उसी को मैं समझा रहा हूँ। Tally is an accounting software, एक accounting सॉफ्टवेयर है जिस पर हम अकाउंट्स को मेंटेन करना समझते हैं और सीखते हैं। अब टैली सीखने के लिए हमें बेसिकली जो है चाहिए क्या, हमें थोड़ा सा अकाउंट्स का बेसिक आना चाहिए, जो अभी टू बी कंटिन्यू आगे आपको मिलने वाला है। इसमें मैंने बताया कि हमारी सारी accounting डबल एंट्री सिस्टम पर मेंटेन होती है, दोहरा लेखा प्रणाली। ये डबल एंट्री सिस्टम हमारे ल्यूकस पेसियोली जी ने बनाया। He was a mathematician and इन्होंने इस सिस्टम को 1494 में बनाया और जैसा कि मैंने बताया इनका पहला बुक भी था डबल एंट्री सिस्टम पे, and which was known as De Computis et Scripturis. तो डबल एंट्री सिस्टम में स्टूडेंट्स ये फंडा होता है कि जो भी ट्रांजैक्शन हो रहा है उसके दो लेखे होंगे, एक डेबिट में और एक क्रेडिट में। अब हमें ओवरऑल सीखना ये है कि कब हमें कौन सी चीज़ डेबिट में रखनी है और कब हमें कौन सी चीज़ क्रेडिट में रखनी है। बिकॉज आप accounting कर रहे हो तो accounting का अपना एक लॉ है। With your own wish you do not have any right और permission to add और reduce any amount from the transaction. आपके पास कोई ऐसा अपनी मर्ज़ी से कुछ करने जैसा कुछ है भी नहीं। आप accounting में अपनी मर्ज़ी से ना ही एक ज़ीरो लगा सकते हैं ना ही हटा सकते हैं। जो भी कुछ है सब सिस्टम के तहत है, राइट। तो यहाँ पर हम लोग जो है इसके आगे के पार्ट्स को समझने की कोशिश कर रहे थे, तो जिसमें हम लोग ये जान रहे थे कि accounting का फंडामेंटल जो है वो कैसे तैयार होगा हमारा, हमें अकाउंट्स का जो थोड़ा सा बेसिक है वो कैसे आएगा। तो अकाउंट का बेसिक यहाँ पर दिया हुआ है टाइप्स ऑफ अकाउंट्स। अगर हम ये तीन तरह के टाइप्स ऑफ अकाउंट्स स्टूडेंट समझ लें तो ये और आगे इसके लिखे होंगे इसके रूल्स। तो अगर आप ये चीज़ समझ लें इनके रूल्स और ये, तो आप यकीन मानिए आपको 50% टैली आज ही आ जाएगी। ये इतने इम्पोर्टेंट है और इस पर आपका पूरा फोकस होना चाहिए। तो टाइप्स ऑफ अकाउंट्स यहाँ पर जो आप देख रहे हैं, टाइप्स ऑफ अकाउंट्स तीन हैं। ये हमारे बनाए हुए नहीं है, ये हमारे ल्यूकस पेसियोली जी हमको देकर गए हैं, हम सभी को, कि पूरी accounting इसी के थ्रू आपको मेंटेन रखनी है, मेंटेन करनी है।
तो यहाँ पर टाइप्स ऑफ अकाउंट्स की बात हो रही है। तो टाइप्स ऑफ अकाउंट्स में पहला टाइप ऑफ अकाउंट है हमारा पर्सनल अकाउंट। पर्सनल अकाउंट क्या होते हैं, ठीक है। फिर दूसरा है रियल अकाउंट, तीसरा है नॉमिनल अकाउंट। इन तीन के अलावा कोई चौथा अकाउंट होता नहीं है। अब यहाँ पर अकाउंट्स का मतलब क्या है? वैसे तो अकाउंट्स का मतलब आप जानते हैं खाता होता है। हम आसान भाषा में tally को पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं और हमारा, मेरा भी यही प्रयास है कि आप जो है रट्टू तोता ना बने, आप जो है बुक के अकॉर्डिंग ना चलें कि हाँ बुक के अकॉर्डिंग ना चलने वाला ये नहीं कि हम नियमों को छोड़कर बात करेंगे, नहीं, सिस्टम सब कुछ वही रहेगा। समझने का जो सिस्टम होगा, जो हमारी भाषा शैली होगी, वो बिल्कुल एक आम जीवन के में हम लोग जो चीज़ों का इस्तेमाल कर रहे हैं उसके तहत हम लोग accounting को समझेंगे, जिससे ये आपके दिमाग में परफेक्ट उतरे। तो तीन तरह के टाइप्स ऑफ अकाउंट है, यानी दुनिया में यहाँ पर अकाउंट्स का मतलब आप समझ लें, आपके लिए अकाउंट्स का मतलब क्या होगा कि जो भी कुछ व्यापार के, जो भी कुछ व्यापार के लेन देन हो रहे हैं, तो हम उन लेन देनों को जिस नाम से लिखने वाले हैं वो खाता है, वो खाता है, ठीक है। अभी आगे और क्लियर हो जाएगा। तो तीन तरह के टाइप्स ऑफ अकाउंट्स हैं, खातों के तीन प्रकार दिए गए हैं, पर्सनल, रियल और नॉमिनल। पर्सनल में कौन से खाते आएंगे, रियल में कौन से खाते आएंगे, नॉमिनल में कौन से खाते आएंगे, इनको हमें समझना है। तो तीन तरह के हमारे टाइप्स ऑफ अकाउंट्स हैं, तीन तरह के हमारे खाते हैं, इनके अलावा कोई चौथा खाता नहीं होता है। तो टाइप्स ऑफ अकाउंट्स में बात कर रहे थे हम लोग। टाइप्स ऑफ अकाउंट्स में क्या है, पर्सनल अकाउंट, रियल अकाउंट्स और नॉमिनल अकाउंट, इन तीन के अलावा कोई चौथा अकाउंट नहीं होता है। पर्सनल अकाउंट में क्या चीज़ें आती हैं, इसको हम कैसे समझेंगे, इसमें हम आगे बढ़ते हैं। ये बिल्कुल कस्टमाइज भाषा में, मेरी अपनी भाषा में मैंने इसे लिखा है, बुक की भाषा में नहीं लिखा है, नहीं आप थोड़ा सा टेक्निकल ज़्यादा समझना पड़ जाता, ऐसे I hope आपको एक बार में समझ में आ जाएगा। तो सबसे पहले आज हम लोग जानेंगे बेटा ये तीन टाइप्स ऑफ अकाउंट्स को और इनके रूल्स को। इसके बाद हमारा डेबिट क्रेडिट कैसे क्या होता है वो पोर्शन कंप्लीट हो जाएगा, कोई हमें प्रॉब्लम नहीं आएगी उसमें, और वो पोर्शन हमारा कंप्लीट हो जाएगा। तो बस ये तीन तरह के जो अकाउंट्स हैं इनको अच्छे से समझ लो और इनके रूल्स को समझ लो। I guarantee कि आप अकाउंट्स के स्टूडेंट नहीं है, कोई कह नहीं सकता। ओके, सो पहले हम जानते हैं बेटा पर्सनल अकाउंट्स हमारे क्या हैं। तो ल्यूकस पैसियोली जी ने बताया दुनिया में जो भी चीज़ें हैं वो इन तीन तरह के अकाउंट्स के अंतर्गत ही आएंगी, इनके अलावा कोई चौथा अकाउंट्स नहीं है, नहीं होगा, क्योंकि उसकी ज़रूरत नहीं है, सारी चीज़ें इसमें इन्वॉल्व हैं। तो सबसे पहले हम समझते हैं बेटा पर्सनल अकाउंट्स में क्या चीज़ें आती हैं। तो मैंने क्या लिखा है, मैंने लिखा है such accounts which are related to human beings are considered as personal accounts. जो अकाउंट्स ह्यूमन बींग्स से रिलेटेड होते हैं उनको हम पर्सनल अकाउंट्स कहते हैं, वो पर्सनल अकाउंट्स में आते हैं। जैसे एग्जाम्पल्स क्या हैं, एग्जाम्पल्स में हमारे जो आते हैं, जो सबसे पहले नेम ऑफ पर्सन, यानी जो भी व्यक्तियों के नाम हैं वो हमारे पर्सनल अकाउंट्स में आएंगे। नेम ऑफ एनी ऑर्गेनाइजेशन, कोई भी संस्था संगठन का नाम है, कंपनी का नाम है, वो इसमें आएगा। तो they these all are considered as personal accounts. जैसे नेम की बात करें such as Mohan, Sohan, Tata, Sonata, Bata, Reliance, Smart Infotech, S B I. Means कोई भी ऑर्गेनाइजेशन, कोई भी कंपनी का नाम, जो ब्रांड नेम है, ब्रांड नेम वो इसमें आएगा, ठीक है। तो जैसे स्कूल वगैरह भी हैं, रेस्टोरेंट हैं, और भी जो भी ब्रांड नेम है, जो भी नाम से कोई चीज़ है, वो हमारी पर्सनल अकाउंट्स में आएगी। इसके बाद हमारा रियल अकाउंट्स आता है। रियल अकाउंट्स में किन चीज़ों को मैंने शामिल किया है, such accounts which are non living in nature, जो निर्जीव चीज़ें हैं उनको मैंने यहाँ पे रखा है। जैसे in other words we can say that excluding of personal accounts, personal accounts में जितनी चीज़ें आती हैं उनको छोड़कर whatever we can see और टच्ड, जिन चीज़ों को हम देख सकते हैं या छुई जा सकती हैं, आर कॉल्ड रियल अकाउंट्स, उन्हीं को हम रियल अकाउंट्स कहेंगे। रियल मतलब वास्तविक, जिसे हम देख सकते हैं, छू सकते हैं, बट ध्यान रखें वो निर्जीव चीज़ हो, क्योंकि दिखते तो इंसान भी हैं, दिखती तो कंपनी भी है, तो जबकि कंपनी के नाम इंसान, इनको हमने पर्सनल अकाउंट्स में रखा है, इसीलिए वो लाइन लिखी गई है पर्सनल अकाउंट्स को छोड़कर जितनी भी चीज़ें हैं वो सब हमारी रियल अकाउंट्स में आएंगी, पर्सनल अकाउंट्स को छोड़कर, ये हमें ध्यान रखना है। इसमें एग्जाम्पल्स मैंने मेंशन कर रखे हैं, machineries, furniture, cash, land and building, computer, car etcetera, और बहुत सारी चीज़ें इसमें आ सकती है। कैश जो पैसा है उसको रियल अकाउंट के तहत रखा जाता है। तो कोई भी चीज़ जो आप देख सकते हैं, छू सकते हैं, जैसे लैपटॉप है, आप अपने आसपास की चीज़ों को देखें, आपके लैपटॉप, मोबाइल फ़ोन्स, ठीक है, टेलीविज़न, फ़ैन, फ्रिज, एसी, ये सब हमारे रियल अकाउंट्स के एग्जाम्पल्स हैं। या आप और शॉर्ट में समझें कि सारे प्रोडक्ट्स, जो प्रोडक्ट्स हैं, ब्रांड नेम, ब्रांड नेम आपका पर्सनल अकाउंट्स में आएगा, और जो प्रोडक्ट्स हैं, प्रोडक्ट्स हमारे रियल अकाउंट्स में आएंगे। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर आप एचपी कंपनी का लैपटॉप यूज़ कर रहे हैं, तो यहाँ पर एचपी जो है वो पर्सनल अकाउंट में आएगी, और इनका प्रोडक्ट क्या है, लैपटॉप, तो लैपटॉप हमारा रियल अकाउंट में आ जाएगा। जैसे आप सपोज़ करिए आप जो है रेमंड का सूट पहने हैं, तो रेमंड इज़ अ कंपनी, ये पर्सनल अकाउंट में आएगी, और जो सूट है पूरा वो आपका रियल अकाउंट में आ जाएगा। तो इसी तरीके से जो भी ब्रांड नेम है वो हमारे पर्सनल अकाउंट में आएंगे, और जो उनके प्रोडक्ट्स हैं वो हमारे रियल अकाउंट में आएंगे। जैसे सपोज़ लिंक का पेन आप यूज़ कर रहे हैं, रोटोमैक का पेन आप यूज़ कर रहे हैं, तो लिंक, रोटोमैक, ये सब हमारे पर्सनल अकाउंट्स में आएंगे, because these all are brand names. And जो इनके प्रोडक्ट्स हैं, लाइक जो हमारे पेन है, पेंसिल है, whatever, these are the products, ये सब हमारे बेटा जो आएंगे, ये सब हमारे रियल अकाउंट्स में आएंगे। आई होप आपको इतना पोर्शन समझ आया होगा, एग्जाम्पल्स वगैरह मेंशन है।
लास्ट थर्ड टाइप ऑफ जो अकाउंट जो दिया गया है वो है हमारा nominal accounts. And nominal accounts क्या कहता है, such things which can't be seen और touched are called nominal accounts. ऐसी चीज़ें जिन्हें हम ना ही देख सकते हैं ना ही छू सकते हैं, उनको हमने नॉमिनल अकाउंट्स की कैटेगरी में रखा। अब आप बोलेंगे सर ऐसी क्या चीज़ें, तो अभी समझ आ जाएगा। एक्चुअल में रियल अकाउंट्स में क्या है हमारा, रियल अकाउंट्स जो होता है, रियल अकाउंट्स में मैंने बताया जिन चीज़ों को देख सकते हैं छू सकते हैं, पर्सनल अकाउंट्स को छोड़कर, यानी बेसिकली मैंने प्रोडक्ट्स बताए वो सब रियल अकाउंट्स हैं। तो नॉमिनल अकाउंट्स में अब क्या बचा, ये लास्ट है, इसको बोलते हैं नाम मात्र खाता। मतलब ये अकाउंट में एक्चुअल में चीज़ें होती ही नहीं है, बट अकाउंट्स में इसको हम मेंशन ज़रूर करते हैं, अकाउंट्स में इसे दिखाते ज़रूर हैं। तो जैसे यहाँ पे सारे खर्चे हैं, इनकम्स हैं, इन सबको यहाँ पे रखा गया है। तो ध्यान रखें कि नॉमिनल अकाउंट्स को हम समझेंगे बेहतर तरीके से। तो नॉमिनल अकाउंट को समझने के लिए चलिए हम थोड़ा सा एक डेमो कर लेते हैं कि नॉमिनल अकाउंट्स क्या होते हैं। तो नॉमिनल अकाउंट को समझते हैं बेटा हम लोग। तो नॉमिनल अकाउंट को समझने के लिए देखो मैं आपको बता दूं, जैसे सपोज़ करो कि एग्जाम्पल के तौर पे, तो इसका थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन समझ लें, नहीं तो इसमें थोड़ी सी कंफ्यूजन बनी रहती है नॉमिनल अकाउंट में। तो मैं दिखाता हूँ आपको नॉमिनल अकाउंट। देखिए, जैसे आपने फीस पे करी, कितनी पे करी है, मान लीजिए एक हज़ार रुपये। तो यहाँ पर आप देखें आपने जो पे करी है वो फीस पे करी है। तो यहाँ पर आप ज़रा देखिए इसमें आपको दिखता क्या है जिसे आप देख सकते छू सकते हैं, ये यानी आपका कैश आपको दिखता है, कैश ये, ठीक है। लेकिन अगर हम इसकी बात करें फीस, ये तो जस्ट एक नेम है, ये केवल एक क्या है, नाम, only name, it is a name only. तो यहाँ पर नॉमिनल अकाउंट्स कौन सा होगा, यही नेम, ये है हमारा नॉमिनल अकाउंट। और कैश मैंने अभी इससे पहले बताया, कैश को हम रियल अकाउंट में रखते हैं, कैश हमारा रियल अकाउंट में आएगा। यानी जो भी खर्चा इनकम कुछ भी हो रहा है तो वो किस फॉर्म पे हो रहा है, कैश पे ही हो रहा है या चेक के माध्यम से हो रहा है, तो वो चीज़ आपकी रियल वगैरह में है। कैश है तो रियल है, चेक वगैरह है तो बैंक के माध्यम से हो रही है तो बैंक का नेम है तो पर्सनल में आएगा। तो यहाँ पर ये चीज़ें आपको समझनी है कि कौन सी चीज़ किस में हमारी आएगी। तो फीस हमारी नॉमिनल अकाउंट में जाएगी, ठीक है। दूसरे एग्जाम्पल से समझते हैं इसे।
दूसरे एग्जाम्पल में भी इसको समझने की कोशिश करेंगे हम लोग। जैसे सपोज़ करिए आप कहीं पे जॉब कर रहे हैं, आपको सैलरी मिली, कितनी मिली? बीस हज़ार रुपये। तो आपको बीस हज़ार रुपये मिली है सैलरी, तो मिला तो क्या है? पैसा, दिखता तो ये है। तो जो ये है ये कैश है और रियल में जाएगा, और जो ये है ये आपका नॉमिनल अकाउंट में जाएगा। ठीक है, इसी तरीके से आप और ले लें। आपने अपने रूम का सपोज़ अगर रेंट पर है तो आपने मान लीजिए तीन हज़ार रुपये रेंट दिया, तो तीन हज़ार रुपये जब आप रेंट दोगे तो यहाँ पर ये नॉमिनल अकाउंट हो जाएगा और ये आपका रियल अकाउंट हो जाएगा, यानी कैश तीन हज़ार जो दिखता है ये रियल में चला जाएगा और ये आपका नॉमिनल में चला जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से नॉमिनल अकाउंट को आप समझ सकते हो। तो नॉमिनल अकाउंट में ये सारी चीज़ें आती हैं। तो अगर चाहें तो एक और समझ लें, एक और एग्जाम्पल से समझ लें। सपोज़ करिए आपने कहीं पे चैरिटी दी या ली, जो भी मान लें चैरिटी दी, ठीक है, और कुछ भी आपने मान लीजिए चैरिटी में पंद्रह हज़ार रुपये दिए, तो सेम वही चीज़ है कि यहाँ पे हमें दिख क्या रहा है, पैसा। तो ये जो है ये आपका पहले की तरह जैसा कि मैंने बताया ये आपका कैश है, और ये कैश है तो ये किस में जाएगा, रियल में। अब ये कैश किस लिए यूज़ हुआ है ये हमें समझना है। ये कैश का नाम क्या है, किस लिए यूज़ हुआ है, ये हमारा यूज़ हुआ है चैरिटी के लिए। तो चैरिटी एक नाम ही है केवल और इसका कुछ भी वजूद नहीं है, तो इसलिए इसको हम नॉमिनल अकाउंट में रखेंगे। ठीक है, तो ये हमारा नॉमिनल अकाउंट कंप्लीट हुआ। आई होप आपको तीनों टाइप्स ऑफ अकाउंट्स क्लियर हो गए होंगे। और यहाँ पर नॉमिनल अकाउंट्स में मैंने बहुत सारे एग्जाम्पल्स भी दे रखे हैं, जैसे डिस्काउंट है, चैरिटी, डोनेशन, इंटरेस्ट। इंटरेस्ट भी है, इंटरेस्ट क्या है, दिखता तो है नहीं, कैश के फॉर्म में होता है या आपके अकाउंट में डायरेक्टली आता है। तो कमीशन है, रेंट है, वेजेस मतलब मजदूरी, सैलरी, यानी जितने भी खर्चे और इनकम है वो सब हमारे नॉमिनल अकाउंट्स के अंतर्गत आते हैं। तो डे टू क्लास में हम लोग इतना रखेंगे। इसके बाद अब अगला टर्न जो हमारा होगा वो आएगा इनके रूल्स के बारे में हम लोग बात करेंगे, रूल्स की इन्फॉर्मेशन पूरी गेन करेंगे हम लोग। रूल्स के बाद अकाउंट्स को मेंटेन कैसे किया जाएगा, डेबिट क्रेडिट कैसे किया जाएगा, जो जर्नल एंट्रीज़ वगैरह होती हैं आपने सुना होगा, उनको कैसे मेंटेन करते हैं, उसके बारे में हम आगे स्टडी करेंगे एसेंशियल्स पढ़ने के बाद। तो आज डे टू क्लास में हम लोग स्टूडेंट्स इतना ही रखेंगे और इसके बाद डे थ्री क्लास जो होगी हमारी उसमें हम आगे के टॉपिक को पढ़ेंगे। तो थैंक यू सो मच.